नमस्कार हमारी स्कास पेश्कुष में आप सभी का स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ दिव्यातिवारी खुशाल होगा किसान तभी तो खुशाल होगा राजस्थान जिहां जमीन का सिनाचीर कर जो अन्न के भंडार भड़ता है तप्ती धूप में जलता है और सर्द रातों में गलता है फिर भी अपने खुन पसीने से सूबे की तस्वीर में खुशाली के रंग भड़ता है फर्स इंडिया प्रदेश के हर ऐसे किसान को सलाम करता है लेकिन क्या सूबे के हर किसान को उसका मुकमल हक मिल रहा है कही अनिदाता के साथ अन्याय तो नहीं हो रहा कहीं कोई किसान सरकारी मदद से महरूम तो नहीं कहीं अमानत में खयानत तो नहीं हो रही इसने खेट से उठी हर गुहार हर पुकार को फर्स इंडिया देगा बुलंदा आवाज जो कह रही हैं हमारी भी सुनो सरकार बहतर सेहत बनाना और उसे बरकरार रखना हर किसी का लक्ष होता है और इसके लिए हम क्या कुछ नहीं करते हैं सुभे जल्दी उठते हैं, जिम जाते हैं, हेल्दी खाते हैं, जूस पीते हैं, हरी सबजिया खाते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि जो सिहत को बनाने के लिए आप सबसियां खाते हैं वो सबसियां ही आपको बिमार बना रही हैं हमें कैंसर जैसे घा तक बिमारियों के जद मिला रही हैं देखे एक खास रिपॉर्ट अगर आप स्वादिश्ट सब्जियों के शौकीन हैं तो ये खबर आपके लिए है अगर आप हरी सब्जियां खाकर सिहत बना रहे हैं तो ये खबर आपके लिए है क्या आपको पता है कि बाजार से जो सब्जियां आप स्वाद और सिहत के लिए खरीद रहे हैं उसमें जहर घुला है, जी हाँ, ये हम नहीं बलके खुद कृशी वैग्यानि कह रहे ही जोधपुर के कृशी विभाग के उपने देशक बीके दुवधी की माने तो इंटरनेट पर देखकर किसान खेती में केमिकल इस्तिमाल कर रहे है ये केमिकल सबजियों को जहरीला बना देता है, जसके चलते आगे जाकर कैंसर जैसी बीमारियां होती है बीके दुवधी किसानों को केमिकल से दूरी बना कर जैविक खेती के लिए प्रेडित कर रहे है आना वश्यक रूपशे केमिकल के यूज करना खास करके पेस्टिस साइड्स जब जरूद नहीं भी ए फिर भी यूज करना उसमें बहुत सारे कारण हैं इतने डीलर्स लोग भी मॉटिवेट करते हैं किसानों के भी बहुना बढ़गी कि हम पड़े लिखे ही जादा है और इसमें नेक में देख लिया तो खोज करके चलो ठीर है हमें एक एक मल डाल देना केमिकल तो यह धारणा बदलने की निश्य रूशे आऊ सकता है क्योंकि इससे हमारे जहरीला जो सरीर में बिसालापन बढ़ता जा रहा है क्योंकि जो भी हम प्रेस्टिसाइड डालेंगी वो जाएगा अल्टिमेटली ग्रें में यह वेजटेबल्स में और वो फिर मार्केट से हो होते हुए घूम फिरके हमारे किचन तक पहुँचेगी उसको हम पकाएंगे खाएंगी तो वो पिस्टिसाइड को जो रेजिडू है बाडी में बिल्ड़ अफ होगा फिर यह विविद रूपों में फूट के निकलता है दरसल पश्मीर अस्थान में बदलती जलवायू ने रासानी खेती के बजाय जैविग खेती का विकल खोल दिया है किसान जैविग खेती से मोटा मुनाफा कमा रहे है कई किसान खेत में ही वर्षा जल संडक्षन, लाबदाए कीटों का संडक्षन, खाद कीट नियंतरक बना कर अन्य किसानों के लिए प्रेरक के रूप में सामने आये हैं जैवे खेती की लागत रासानी खेती से काफी कम है साथी रासानी खेती से कम हो रही मिट्टी उत्पादक्ता जैवे खेती बढ़ाएगी जैवे खेती स्वास्थे के लिए हनिकारक नहीं है आपने गोर किया होगा एक कैंसर ट्रेन आजकल सो रही है और यह ट्रेन अपने पंजाब में बहुत जादा यूज है पेस्टिसाइट का जो हुआ है उसका प्रेडाम है कि वहां से पूरी की पूरी ट्रेन कैंसर पेसेंट से भरकर बेकानेर के अस्पताल में आती है कैंसर हास्पिटल में और उस ट्रेन का नाम आज की समय में कैंसर ट्रेंड बोला जाता है यह इसदी हो गए तो इसको जैविक खेती एक विकल